Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं PunjabiMaharaza Paratha। जी हाँ, ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स। मेरे कहने पर इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपको ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये महाराजा पराठा, PunjabiMaharaza Paratha किस तरह से अपने घर पर बनाएंगे और इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लेंगे काफ़ी सारी वेजिस कट करके। तो ये देखिए कितनी वेजिस मैंने ली हैं कट करके, जिन्हें मैंने अच्छी तरह से धो कर साफ़ करके कट किया है। कुछ को तो मैंने चॉपर में चॉप किया है, कुछ को वैसे वैसे ही कट किया है। तो ये देखिए, ये मैंने लिया है कैरेट, जिसे मैंने चॉपर में चॉप किया है, और साथ में मैंने लिया है मूली और प्याज, इसे भी चॉपर में चॉप किया है। साथ में लिए हैं क्रश करके हरे मटर, और ये है पत्ता गोभी, ये है पनीर जिसे मैंने थोड़ा सा मैश कर लिया है। ये है शिमला मिर्च कट करके लिया है, और ये है पालक, इसे भी मैंने चॉप कर लिया है, और ये है फूल गोभी, और ये है उबले हुए आलू। तो ये सब मैं वेजीज ले रही हूँ PunjabiMaharaza Paratha बनाने के लिए। आप इसमें कोई भी ऐड कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद है या घर पे अवेलेबल है। साथ में हमें चाहिए काफ़ी सारा हरा धनिया, कटी हुई हरी मिर्च और कटा हुआ अदरक। तो मसाले भी देख लेते हैं कि मसाले हम कौन-कौन से ऐड कर रहे हैं इसमें ऐड करने के लिए। तो ये लिया मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, साथ में है धनिया पाउडर, ये है अजवाइन, जीरा और हींग। चुटकी भर मैंने हींग लिया है, काफ़ी तेज़ फ्लेवर वाली है ना। और पंजाबी पराठे में अगर अनारदाना ना हो पाउडर तो बनता नहीं कुछ। साथ में लिया है लाल मिर्च का पाउडर, ये है गरम मसाला, और ये है कसूरी मेथी जिसे मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है, ड्राई रोस्ट, और ये है आमचूर पाउडर। तो ये सब मसाले जाएंगे हमारे PunjabiMaharaza पराठे में। तो चलिए फिर अब क्या करेंगे, अब ले लेते हैं एक बोल और डालते हैं सभी चीज़ें उसमें। तो सभी चीज़ें मैं इसमें डाल दूंगी। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा ये पराठा बनकर तैयार होता है फ्रेंड्स। आप यकीन मानिए, आप अगर एक बार इसे बनाकर खा लेंगे तो बार-बार इसी तरह से बनाकर खाएंगे, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो मुझे तो ये बहुत पसंद है, इसलिए मैं तो इसको बनाती ही रहती हूँ। तो ये देखिए सभी चीज़ें मैंने चॉप की है, मैंने ग्रेटर से ग्रेट नहीं किया है, सभी चीज़ों को मैंने चॉप किया है, चॉपर में चॉप कर लिया है। तो आप इसमें कटी हुई बीन्स भी ऐड कर सकते हैं। तो ये ये पत्ता गोभी, तो मूली को और थोड़े से प्याज को मैंने इकट्ठा ही चॉपर में चॉप किया था, थोड़ा सा पानी स्क्वीज़ कर लिया है उसका, क्योंकि उसमें काफ़ी मात्रा में पानी होता है ना। तो ये है मटर हमारे मैश किए हुए, और ये गया पनीर, ये भी मैश किया हुआ है। तो साथ में ही डाल देते हैं जिंजर, ग्रीन चिली और हरा धनिया। मसाले भी साथ में डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, हम बना रहे हैं PunjabiMaharazaParatha। अब महाराजा पराठा में अगर ड्राई फ्रूट ना हो तो नहीं काम होगा ना ऐसे। तो मैंने इसमें बादाम और काजू को क्रश कर लिया है, तो ऐड कर देते हैं इसे। थोड़ा सा अगर पानी सब्जियों में होगा ना तो वो भी सोख लेंगे, तो आप इसे ज़रूर ऐड कीजिए, बहुत ही टेस्टी लगते हैं पराठे में ये। तो मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से अब। तो आप एक बार मसाले चेक भी कर लीजिएगा कि नमक मिर्च वगैरह कम तो नहीं है, तो इस समय आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो मैंने चेक कर लिए हैं, परफेक्ट है बिल्कुल। तो अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि सभी चीज़ें आपस में मिक्स हो जाएं। तो लीजिए, तैयार है हमारी स्टफिंग। तो मैंने आटा पहले से लगाकर तैयार कर लिया है। तो बेलते हैं पराठे। तो तवा मैंने रख दिया है मीडियम फ्लेम पर और पेड़ा भी बना लिया है। काफ़ी बड़ा पराठा बनकर तैयार होता है, तभी महाराजा पराठा है, क्योंकि स्टफिंग इसमें काफ़ी सारी जाने वाली है और ढेर सारी सब्जियों से हम बना रहे हैं इसे। तो काफ़ी हेल्दी पराठा है। आप बच्चों को इस तरह से पराठा बनाकर ज़रूर दें। जो बच्चे सब्जियां नहीं ना खाते, इस तरह से पराठा बनाकर दीजिए लीजिए, देखो फटाफट सब्जियां ख़त्म होगी और फिर डिमांड आ जाएगी कि हमें अब ये पराठा कब मिलेगा। तो काफ़ी सारी स्टफिंग मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, देख रहे हैं ना आप। तो अब इसे उठाकर हाथों में ले लेते हैं और फिर इसे करेंगे बंद। देखिए कितना मुश्किल से उठा हो रहा है, भरा हुआ है ना स्टफिंग से। तो अब इसे प्रेस करेंगे अंदर की साइड स्टफिंग को और इस तरह से बंद करते जाएंगे। ये देखिए, आटा बिल्कुल सॉफ्ट लगाना है, जिस तरह से हम रोटी चपाती के लिए बनाते हैं ना पराठे के लिए, बिल्कुल वही आटा है, सिंपल आटा है, कोई नमक नहीं ऐड किया मैंने, कुछ नहीं ऐड किया। तो मुलायम आटा लगाकर तैयार करेंगे तभी हमारा पराठा बहुत बढ़िया टेस्टी बनेगा। तो चलिए थोड़ा सा हाथों से फैला लेते हैं। आप बनाइएगा ज़रूर, मैं आपको बार-बार बता रही हूँ, आप कहेंगे कि वाकई बहुत टेस्टी ये हमारा पराठा बनकर तैयार होता है। और PunjabiMaharazaParatha इसीलिए नाम नहीं दिया इसे, बहुत ही ज़बरदस्त पराठा है ये।
तो अच्छी तरह से बेल लेते हैं। तो देखिए स्टफिंग इसकी बाहर बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो ढेर सारी सब्जियाँ हैं और ड्राई फ्रूट भी इसमें आप कोई भी ऐड कर सकते हैं। आप इसमें किशमिश भी कट करके ऐड कर दीजिए, उसका फ्लेवर भी बहुत बढ़िया आता है। तो तवा हो गया गरम, परांठा बेलने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो डाल देते हैं तवे के ऊपर। ये लीजिए, और फ्लेम मीडियम रखिएगा, हाई फ्लेम पर मत बनाइएगा, क्योंकि हमने इसमें जो जितनी भी वेजीज है ना उन्हें भी अच्छी तरह से पकाना है। तो एक साइड से थोड़ा सा सिक गया तो मैंने टर्न कर दिया है। तो दूसरा भी बेल कर तैयार कर लेते हैं, साथ के साथ ये भी चेक करेंगे, इसे भी चेक करेंगे और दूसरा भी आराम से बेल लेते हैं। तो झटपट से हमारे ये परांठे बनकर तैयार हो जाते हैं। स्टफिंग एक बार तैयार हो जाए ना तो परांठे खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। आप इसे अचार के साथ खाएं, दही के साथ खाएं, मक्खन के साथ खाएं, जिसके साथ मर्जी खाएं, ये ज़बरदस्त परांठे हैं। तो घी लगाएंगे इसके ऊपर काफ़ी सारा, क्योंकि परांठे हैं ना तो घी के बगैर तो अधूरे हैं। तो उलट पुलट करते हुए इसे आराम से पका लेते हैं और मीडियम फ्लेम पर ये बहुत ही क्रिस्पी बनकर तैयार होते हैं। अंदर से स्वाद में भरे हुए और बाहर से क्रिस्पी, आहा मज़ा ही आ जाएगा। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से सिक रहे हैं हमारे परांठे। थोड़ा सा और प्रेस कर देते हैं ताकि थोड़े और क्रिस्प हो जाएं। उलट पुलट करते हुए सेकेंगे इसे। तो आप इसे किसी भी वक्त एंजॉय कर सकते हैं, चाहे आप नाश्ते में खाइए, चाहे आप दोपहर के खाने में खाइए, चाहे आप इसे रात को भी बनाकर खा सकते हैं। अजवाइन ऐड की हुई है, हींग इसमें डाली हुई है, जीरा इसमें है, तो पेट के लिए ये बहुत बढ़िया रहेगा। तो देखिए परांठा हमारा बिल्कुल सिक कर तैयार हो चुका है ना। ये लीजिए, तो रख देते हैं इसे हम प्लेट के ऊपर। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है ना तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए इतनी अच्छी अच्छी सुंदर सुंदर वीडियोस मैं आपके लिए लेकर आती नहीं रहती हूँ, तो आपका लाइक करना तो बनता है ना, तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और शेयर भी कर दीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली में, ताकि ये सभी रेसिपीज़ बनाकर ट्राई कर सकें। तो ये देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारे दोनों परांठे बनकर तैयार हैं। मक्खन के साथ मैंने इसे सर्व किया है, साथ में है आम का अचार, नींबू का भी ले सकते हैं, जो भी आपके पास है लीजिए, दही के साथ खाइएगा, सभी के साथ ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो दोस्तों फिर मिलती हैं एक और नई वीडियो के साथ। तो पहले आप लाइक कर दीजिए, एक और नई।